ऑफिस लीज से एमसीडी जुटाएगी रेवेन्यू। कड़कड़डूमा इंस्टीट्यूशनल एरिया में बनकर तैयार हुई नई ग एमसीडी के कड़कड़डूमा इंस्टीट्यूशनल एरिया में नया ऑफिस बनकर तैयार हो गया है। इस कैप में बनी पुरानी बिल्डिंग में शाहदरा साउथ जोन का ऑफिस चलता था। एमसीडी के एकीकरण होने के बाद जोनल ऑफिस को यहां से पटपड़गंज स्थित उद्योग भवन में शिफ्ट कर दिया था। पुरानी बिल्डिंग का रेनोवेशन होना अभी बाकी है। एमसीडी इस बिल्डिंग को लीज पर देकर रेवेन्यू जुटाएगी। TT इमारत है, जिसका कारपेट एरिया एक लाख वर्ग फुट के करीबब है। ब्लॉक बी में एक बेसमेंट है, जबकि ब्लॉक सी में दो बेसमेंट हैं, जिनमें पय्यासत पार्किंग सुविधा है। कार्यालय परिसर में 190 केएलडी सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट के अलावा एयर कंडीशनिंग, पावर बैकअप, अग्निशमन प्रणाली और सीसीटीवी निगरानी जैसी सभी आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध कराई गई है। एमसीडी ने इच्छुक केंद्रीय और राज्य सरकार के विभागों के अलावा सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों पीएसयू को 30 साल की अवधि के लिए ऑफिस को लीज पर देने का प्रस्ताव दिया है। निगम ने हाल ही में इसका न्यूनतम किराया एक सौ पंद्रह रुपये प्रति वर्ग फुट तय किया है। कुछ केंद्रीय सरकारी विभागों ने अपनी दिलचस्पी दिखाई है। बाईस हजार नौ सौ अठारह वर्ग मोटर एरिया में बनाई गई बिल्डिंग में ए, बी और सी नाम से है। तीन ब्लॉक बिल्डिंग में ए, बी और सी ब्लॉक शामिल है। बिल्डिंग का निर्माण बाईस हजार नौ सौ अठारह वर्ग मीटर के एरिया में किया गया है। कैंपस के तीनों ब्लॉक लोच पर देने के लिए तैयार हैं। उनमें से ब्लॉक ए में ग्राउंड प्लस पाँच मंजिलें हैं और इसका कारपेट एरिया सत्रह हजार चार सौ अस्सी वर्ग फुट है, जबकि ब्लॉक बी में बेसमेंट प्लस पाँच मंजिलें हैं। इसका टोटल कारपेट एरिया बाईस हजार तीन सौ इक्यानवे वर्ग फुट है। ब्लॉक सी बारह मंजिला।